Hello students, welcome to Agriculture Rankers Academy. आज का जो हमारा लेक्चर है वो परिवार पर है, अर्थात फैमिली। परिवार को माता पिता और बच्चों के एक अपेक्षाकृत स्थायी और सामाजिक रूप से स्वीकृत समूह के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। देखिए, इसमें बताया जा रहा है कि अगर हम परिवार को कहना चाहें तो हम इसे माता पिता और बच्चों के सामाजिक समूह के रूप में परिभाषित किया जाता है और इसे समाज द्वारा स्वीकृत भी किया जाता है। अब हम कुछ समाज शास्त्रियों द्वारा दी गई परिभाषाओं की बात करेंगे। तो हम पहले समाजशास्त्री जो हैं मैकलेवर के बारे में बात करेंगे। परिवार एक ऐसा समूह है जो यौन संबंधों द्वारा परिभाषित होता है, जो संतानोत्पत्ति और बच्चों के पालन पोषण के लिए पर्याप्त, सटीक और स्थायी होता है। इनके द्वारा परिभाषा का मतलब समझते हैं हम। देखिए, इन्होंने बताया परिवार एक समूह है जो किन संबंधों के कारण जुड़ता है, यौन संबंधों के कारण जुड़ता है। ये जो समूह परिवार नाम का समूह है वो यौन संबंधों के कारण जुड़ता है यानी बनता है, और ये संतानोत्पत्ति करता है तथा उन संतानोत्पत्ति के कारण उत्पन्न बालकों यानी बच्चों का पालन पोषण करता है और उन्हें एक वातावरण, एक अच्छा सामाजिक वातावरण प्रदान करता है। आगे हम ऑगबर्न और निमकॉफ की बात करते हैं। परिवार पति और पत्नी के बच्चों के साथ या केवल एक पुरुष और महिला के बीच अधिक या कम स्थायी संबंध है। देखिए, इन दोनों समाजशास्त्रियों ने बताया कि ये एक प्रकार का जो परिवार है वो संबंध होता है। ये संबंध होता है पति पत्नी और बच्चों के बीच में, और ये जो परिवार होता है ये केवल पुरुष और महिला के मध्य में भी हो सकता है। देखिए, अगर किसी घर में, किसी परिवार में सिर्फ स्त्री और पुरुष हो सकते हैं, ठीक है। और इन्होंने सबसे महत्वपूर्ण चीज ये जो बताई, ये जो संबंध है जरूर परमानेंट नहीं है, ये कम स्थायी है हो सकता है और अधिक स्थायी भी। ऐसा भी है ये परिवार अधिक समय तक चले, और ये भी हो सकता है कि ये संबंध शीघ्र ही समाप्त हो जाए और यानी परिवार शीघ्र ही समाप्त हो जाए। जैसे कि आजकल हम देख रहे हैं कि डिवोर्स रेट बढ़ते जा रहे हैं, तो क्या हो रहा है, परिवार समाप्त ही हो रहे हैं। जो स्त्री पुरुष का संबंध था, वो जो उनका एकल परिवार था, उसके द्वारा डाइवोर्स के द्वारा उनका परिवार समाप्त हो गया। यह परिभाषाएं बताती हैं कि परिवार स्थायी संबंधों पर आधारित होता है जो अक्सर विवाह और बच्चों के पालन पोषण से जुड़ा होता है, लेकिन इसे केवल एक पुरुष और महिला के बीच संबंध के रूप में भी परिभाषित किया जा सकता है। आगे हम देखेंगे परिवार की विशेषताएं, characteristics ऑफ फैमिली। ये यहाँ पर गलत है, इसे ऐसे कट कर दीजिए।
इसका कोई मतलब नहीं। पति और पत्नी के बीच स्थायी वैवाहिक यौन संबंध। परिवार में जो पति पत्नी होते हैं उनके बीच यौन संबंध होते हैं। एक ही छत के नीचे साथ रहना। जो परिवार होते हैं उनके सदस्य एक ही घर में रहते हैं, यानी एक ही छत के नीचे रहते हैं। सदस्यों के बीच आर्थिक निर्भरता। जो परिवार के सदस्य होते हैं वे एक दूसरे पर आर्थिक रूप से निर्भर होते हैं, वे एक दूसरे से आर्थिक रूप से निर्भर होते हैं। ठीक है, जो बच्चे होते हैं वो अपने माता पिता पर निर्भर होते हैं, वो तो कहीं पैसे जमा कमाने जाएंगे नहीं। सदस्यों के बीच भावनात्मक लगाव। देखिए जो परिवार होता है उनके सदस्यों के बीच भावनात्मक जुड़ाव हो जाता है। यदि किसी की तबीयत खराब होती है, यदि किसी को कोई समस्या होती तो परिवार के अन्य लोगों को भी दुख होता है। यदि किसी एक सदस्य को कोई सफलता प्राप्त होती है तो परिवार के अन्य लोगों को भी उसकी सफलता का अनुभव होता है और उन्हें खुशी का अनुभव होता है। सामाजिक रूप से स्वीकार्य आचरण। देखिए जो परिवार होता है उसे समाज द्वारा स्वीकार्य होता है। समाज की मूल इकाई परिवार को क्या कहा जा सकता है? परिवार को समाज की मूल इकाई के रूप में परिभाषित किया जाता है। सदस्यों का रक्त संबंध और पुरुष और महिलाओं के बीच व्यवहार आवश्यक होता है। देखिए लगभग लगभग दो ही प्रकार के संबंध पाए जाते हैं यहाँ पर, या तो रक्त संबंध होगा जैसे पिता और बच्चे के बीच, माता और बच्चे के बीच होता है, और महिलाओं और पुरुषों के बीच जो संबंध पाया जाता है वो ज्यादातर वैवाहिक होता है और भाई बहनों में रक्त संबंध होता है। परिवार के कार्य, फंक्शंस ऑफ फैमिली। यह प्रजनन के माध्यम से जाति की निरंतरता में सहायता करता है। देखिए जो परिवार होता है वो लगातार प्रजनन करता है, यानी जो संतानोत्पत्ति करता है उससे उस जाति की निरंतरता यानी पॉपुलेशन बढ़ती रहती है। यह पुरुष और महिलाओं की यौन आवश्यकताओं को पूरा करने का साधन प्रदान करता है। जो परिवार होता है, देखिए ये एक टैबू जैसा हो जाएगा इसके विषय में बात करना, तो कह सकते हैं कि ये जो परिवार है ये पुरुष और महिलाओं की जो शारीरिक और यौन आवश्यकताएं हैं उन्हें पूरा करने का माध्यम भी है। ये भी एक संसाधन के रूप में कार्य करता है। यह बच्चों का समाजीकरण करने में मदद करता है और उन्हें समाज के लिए स्वीकार्य बनाता है। जो परिवार होता है वो बच्चों को समाज के लिए योग्य बनाता है और समाज के द्वारा स्वीकार्य आचरण भी उन्हें सिखाता है कि स्वीकार्य कर ले उन्हें समाज। यह अपने सदस्यों को बुनियादी जरूरतों का पूरा करता है। देखिए परिवार अपने सदस्य हैं जो उनकी जो बुनियादी आधारभूत आवश्यकताएं हैं उन्हें पूरा करता है, जैसे भोजन, कपड़ा, मकान, ये सब। यह श्रम विभाजन का प्रारंभिक बिंदु होता है। देखिए परिवार के लोग होते हैं उनके मध्य जो कार्य होता है वो वितरित होता है कि किस प्रकार कौन कार्य करेगा, तो श्रम विभाजन देखने को मिलता है यहाँ पर। परिवार एक प्राथमिक आर्थिक इकाई के रूप में यह सुनिश्चित करता है कि आर्थिक गतिविधियां परिवार के सदस्यों द्वारा साझा की जाती हैं। देखिए जो परिवार की आर्थिक इकाई है। यह सुनिश्चित करती है कि जो गतिविधियां हो रही हैं वो सदस्य एक रूप दूसरे से साझा करें। यह सदस्यों को शिक्षा और व्यावसायिक प्रमाण प्रदान करता है ताकि वे आर्थिक बोझ को साझा कर सके। जो परिवार होता है उसके सदस्य व्यावसायिक और शैक्षिक शिक्षा प्रदान करते हैं और एक दूसरे से आर्थिक बोझ भी साझा करते हैं। अगर किसी को अधिक पैसों की जरूरत है तो वो एक दूसरे से लेन देन करते हैं। यह समाज द्वारा लगाए गए नियंत्रण के अनुरूप परिवार के अविवाहित सदस्यों की यौन गतिविधियों को नियंत्रित करने की व्यवस्था करता है। देखिए, जो अविवाहित लोग हैं उन्हें यौन गतिविधियों को किस प्रकार नियंत्रित किया जाए तो वो भी परिवार के द्वारा किया जा सकता है। परिवार बच्चों को तब तक एक स्थिति प्रदान करता है जब तक वे आर्थिक रूप से स्वतंत्र नहीं हो जाते। देखिए, बच्चे कह सकते हैं बच्चों को तब तक संभालता है परिवार जब तक वो आर्थिक रूप से स्वतंत्र नहीं हो जाते, जब तक वो स्वयं का ख्याल रखने योग्य नहीं हो जाते आर्थिक रूप से। बच्चे परिवार में रहते हुए रीति रिवाज, नैतिकता, अंधविश्वास, धर्म के बारे में सीखते हैं। इस प्रकार ये पीढ़ी दर पीढ़ी आगे बढ़ते हैं। हम कह सकते हैं कि परिवार द्वारा ही बच्चे कल्चर को, अपनी संस्कृति को सीखते हैं। अब संस्कृति में आते क्या है? रीति रिवाज आती है, नैतिकता आती है, विश्वास आते हैं, धर्म आता है। ये सब हमारे कल्चर के अंतर्गत आता है और एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में स्थानांतरित हो जाता है। और कल्चर वाला वीडियो आप देख सकते हैं हमारे चैनल पर। परिवार बच्चों के लाभ के लिए कुछ मनोरंजन गतिविधियां कराता है। इस प्रकार उनके दृष्टिकोण को शिक्षित और विस्तृत करता है। जो परिवार होता है बच्चों को सिर्फ नैतिकता, विश्वास, धर्म नहीं सिखाता, वो उनके लिए मनोरंजन की व्यवस्था भी करता है ताकि वो प्रसन्न रहें, खुश रहें, ठीक है। और जो परिवार अपने सदस्यों को सुरक्षा की भावना प्रदान करता है। जो परिवार होता है वो हमें सुरक्षित अनुभव कराता है। जब हम परिवार अपने परिवार के साथ होते हैं तो हम अच्छा अनुभव करते हैं, सुरक्षित अनुभव करते हैं कि हमें कुछ हानि नहीं पहुंच सकती। परिवार सांस्कृतिक धरोहरों के संरक्षण और समृद्धि में योगदान करता है। देखिए, जो परिवार होता है वो संस्कृति के धरोहर होता है। वो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में संस्कृति को देता है, यानी प्रदान करता है, स्थानांतरित करता है। इस प्रकार वो धरोहर के रूप में कार्य करता है। परिवार अपने वृद्ध और विकलांग सदस्यों की देखभाल करता है। परिवार के जो बच्चे होते हैं वो अपने वृद्ध लोगों का सम्मान करते हैं और उनकी कार्य में सहायता करते हैं, और जो विकलांग लोग होते हैं उनकी देखभाल करते हैं, और यहाँ तक कि जो बड़े लोग भी होते हैं वो भी उनकी देखभाल करते हैं। परिवार अपने सदस्यों को अनुशासित करता है ताकि परिवार को उच्च सम्मान में रखा जा सके। जो परिवार के सदस्य होते हैं वे अनुशासित रहते हैं। एक परिवार की जो गरिमा होती है वो बनाए रखने के लिए, ताकि परिवार को अच्छी दृष्टि से समाज में देखा जाए या अच्छा सम्मान हो।
परिवार अपने सदस्यों को आपसी प्रेम और स्नेह से पोषण करता है। जो परिवार होता है वो एक दूसरे के प्रति प्रेम और स्नेह की भावना को एक दूसरे से साझा करता है, यानी एक दूसरे का प्रेम पूर्वक पालन पोषण करता है। आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस PDF को टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लीजिए। ग्रामीण परिवार की विशेषताएं, characteristics ऑफ rural family. जो ग्रामीण परिवार है उसकी विशेषताएं क्या हैं? ग्रामीण परिवार पितृसत्तात्मक, पिता परिवार का मुखिया होता है, वह सरकार, समाज आदि के प्रति जिम्मेदारी उठाता है, उसके पास कुछ अधिकार होते हैं और वह सभी निर्णय लेता है। वह परिवार के अन्य अधीनस्थ सदस्यों की शादी तय करता है और काम का विभाजन करता है। यदि पिता जीवित नहीं होता तो माँ या बड़ा भाई परिवार का मुखिया होता है। देखिए, जो ग्रामीण परिवार होते हैं वो पितृसत्तात्मक होते हैं। इनका मतलब क्या है कि जो पिता होता है वही मुख्य सदस्य होता है और वो अपने परिवार का प्रतिनिधित्व करता है और वो एक दूसरे के कार्य को विभाजित करता है और जो परिवार के उनके बच्चे होते हैं उनकी शादी या कराता है और अन्य कार्य भी कराता है और कार्य का विभाजन करता है। अब यदि पिता जीवित नहीं है तो परिवार का नेतृत्व माता द्वारा या फिर बड़े भाई द्वारा ही किया जाता है ग्रामीण क्षेत्रों में। ग्रामीण परिवार पारंपरिक, वे आमतौर पर अपने आचरण में बदलाव नहीं चाहते क्योंकि उनकी शिक्षा सीमित होती है और संसाधन सीमित होते हैं और उनकी आजीविका प्रकृति पर निर्भर करती है। वे जोखिम उठाने में सक्षम नहीं होते, इसलिए वे पुराने तरीकों में जीना पसंद करते हैं। देखिए, जो ग्रामीण परिवार होते हैं वो परंपरागत होते हैं, अपनी संस्कृति और प्रकृति से जुड़े होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि उनके पास शिक्षा का अभाव है, संसाधन का अभाव है, इसी कारण वे परंपरागत तरीके अपनाते हैं। परिवार उत्पादन और उपभोग की इकाई के रूप में कार्य। परिवार के सभी सदस्य एक टीम के रूप में काम करते हैं। वयस्क सदस्य खेतों में हल चलाने, बुआई, रोपाई जैसी भारी और प्रमुख क्रियाएं करते हैं, जबकि बच्चे फल की निगरानी, पशुओं की देखभाल, फल चुनने, सब्जी की कटाई आदि में मदद करते हैं। महिलाएं खेतों में भोजन पहुंचाने में मदद करती हैं। खेत से प्राप्त फसल का उपयोग परिवार के उपभोग के लिए किया जाता है। देखिए, इसमें बताया जा रहा है कि जो परिवार होता है वो टीम, एक दल के रूप में कार्य करता है, जिसमें जो बड़े लोग होते हैं वो खेतों में कार्य करते हैं, बच्चे पशुओं की देखभाल करते हैं, फसल की देखभाल करते हैं और पत्नियां जो होती हैं, महिलाएं जो होती हैं, वे करती हैं भोजन का प्रबंध और पुरुषों को भोजन खेतों तक पहुंचाना, ये सब उनका कार्य होता है।
आगे अगर हम बात करें तो परिवार में उम्र का प्रभुत्व। ग्रामीण क्षेत्र में परिवार मानसिकता प्रमुख होती है। ग्रामीण लोग धार्मिक होते हैं और परिवार की भलाई के बारे में सोचते हैं। परिवार के सभी सदस्यों के कार्यों में परिवार का नाम होता है। वे परिवार के सम्मान की रक्षा के लिए सबसे बड़ा बलिदान देने के लिए तैयार रहते हैं। शहरी क्षेत्रों में लोग परिवार से कम जुड़े होते हैं। परिवार मानसिकता का मतलब है कि परिवार का नाम सभी कार्यों में व्याप्त होता है। ग्रामीण परिवार संयुक्त परिवार, हालांकि यह संयुक्त पैटर्न टूटने के संकेत दे रहा है, फिर भी ग्रामीण क्षेत्रों में यह सामान्य रूप है। देखिए, जो ग्रामीण क्षेत्र होते हैं वहाँ पर संयुक्त परिवार देखे जाते हैं। संयुक्त परिवार में आपके दादा दादी, बुआ और चाचा चाची, मम्मी पापा, नाती पोते, ये सब रहते हैं। और हालांकि अब देखा जा रहा है कि परिवार टूट रहे हैं और संयुक्त परिवार की संख्या कम होती जा रही है ग्रामीण क्षेत्रों में भी। ग्रामीण परिवार कृषक घरों पर आधारित, परिवार के पड़ोसी भी किसान होते हैं। ग्रामीण परिवार के सभी पड़ोसी किसान होते हैं। वे हमेशा एक दूसरे के संपर्क में रहते हैं और बातचीत आमतौर पर कृषि और संबंधित विषयों के इर्द गिर्द होती है। देखिए, जो ग्रामीण क्षेत्र होते हैं उनके जो परिवार होते हैं वो कृषक संबंधित होते हैं, यानी कि वहाँ के जो पड़ोसी भी होते हैं वो भी किसान होते हैं। तो इसलिए जो उनके बीच बातचीत होती है वो सामान्यतः किस कृषि से संबंधित होती है कि भैया आपकी फसल कैसी चल रही है, भैया या ये वाला रोग लग गया है, ये समस्या उत्पन्न हो रहे हैं, भैया जो हमारी गाय है वो दूध कम देना, वे एक दूसरे इस प्रकार की बातें करते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लेक्चर को लाइक कीजिए। धन्यवाद।